नमस्कार दोस्तों। So friends, All India Institute of Medical Sciences Gorakhpur. तो दोस्तों AIIMS गोरखपुर की तरफ से वैकेंसी एक बार फिर से यहाँ पर रिलीज़ कर दी गई। अलग अलग पोस्ट इसमें यहाँ पे शामिल की जा रही। इसमें दोस्तों नर्स के लिए वैकेंसी यहाँ पे रहेंगी, साथ ही साथ इसमें Anm candidates भी अप्लाई कर सकते हैं। टेक्नीशियन जैसी पोस्ट भी है तो लैब टेक्नीशियन, DMLT candidate भी इसमें अप्लाई कर सकते हैं। Data entry operator, clerical post भी इसमें यहाँ पे शामिल की जा रही और भी अन्य पद इसमें यहाँ पे रहेंगे। कुल मिला के 14 पद है। नंबर ऑफ वैकेंसी 14 यहाँ पे इंक्लूड कर ली गई। ये दोस्तों All india vacancy है। आप किसी भी राज्य से, किसी भी स्टेट से आप लोग अप्लाई करें, चाहे आप लोग जो है मेल कैंडिडेट हो, चाहे आप लोग फीमेल कैंडिडेट हो। तो इसके लिए आप लोगों को एप्लीकेशन फॉर्म आपको यहाँ पे फिल करना होगा। तो पूरी जानकारी वीडियो में कवर करेंगे, इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना, आखिर तक देखना। तो चलिए बिल्कुल भी टाइम वेस्ट नहीं करते, सीधे से बढ़ते हैं अपनी वैकेंसी टेबल की ओर। तो दोस्तों वैकेंसी टेबल की जो इन्फॉर्मेशन है उसकी ओर बढ़ने से पहले सबसे पहले आप लोग प्लेस ऑफ पोस्टिंग देखें तो उत्तर प्रदेश के गोरखपुर में ही आप लोगों को यहाँ पे ज्वाइनिंग मिलेगी, आपको पोस्टिंग दी दी जाएगी। और सिलेक्शन का आधार देख लीजिए, इंटरव्यू भी हो सकता है, रिटन एग्ज़ाम भी हो सकता है, या फिर दोनों भी इसमें आप पे हो सकता है। कहाँ पे होगा तो ये जानकारी आपको इसमें यहाँ पे दे दी गई है। अब बात करते हैं आपको कौन कौन सी पोस्ट इसमें शामिल की गई। तो 7 अलग अलग तरीकों के पद इसमें यहाँ पे शामिल कर लिए गए। पहली जो पोस्ट है कंसल्टेंट की है, एक पद है। साइंटिस्ट ग्रेड सी है, 2 पद है। सीनियर रिसर्च फेलो तो एक पद है। इसके बाद प्रोजेक्ट असिस्टेंट इसमें 3 पद है। इसके बाद प्रोजेक्ट टेक्नीशियन इसमें 2 पद है। इसके बाद जूनियर नर्स, तो देखिए जूनियर नर्स की पोस्ट है, और लेडी हेल्थ विजिटर, तो ये सब जो है 2 पद इसमें शामिल कर लिए गए। डेटा एंट्री ऑपरेटर की पोस्ट के लिए 3 पद है। टोटल जो है 14 पदों पे ये रिक्रूटमेंट यहाँ पे जारी हुआ है। अब बात करते हैं क्या क्या योग्यता इसमें आपको चाहिए। तो सबसे पहले मैं आपको नर्स के बारे में जानकारी दे देता हूँ, क्या क्या इसमें आपको मांगा जा रहा है। तो नर्स की जो पोस्ट है इसमें high school 10th class pass हो, 12th class pass है तो भी अप्लाई कर सकते हैं। साइंस सब्जेक्ट में आपकी ये क्वालिफिकेशन हो, और जो भी कैंडिडेट्स इसमें Anm का सर्टिफिकेट कोर्स रखते हैं 5 साल के एक्सपीरियंस के साथ, तो बिल्कुल आप लोग अप्लाई कर सकते हैं। 18,000 रुपये इसमें आप लोगों को यहाँ पे सैलरी मिलेगी। 28 साल उम्र इसमें आप लोगों के लिए रखी गई है। इसके बाद लैब टेक्नीशियन की पोस्ट है जो कि प्रोजेक्ट टेक्नीशियन की पोस्ट रहने वाली है।
12th class पास हो, MLT candidates इसमें अप्लाई कर सकते हैं और DMLT candidate भी अप्लाई कर पाएंगे। और BSc degree है तो BMLT candidate भी अप्लाई कर सकते हैं। 18,000 रुपये आपको सैलरी मिलेगी। 30 साल उम्र इसमें आप लोगों के लिए रखी गई। इसके बाद डेटा एंट्री ऑपरेटर की पोस्ट है, सिर्फ 12th class आप लोग यहाँ पे पास हो और टाइपिंग आती है कंप्यूटर पे, तो अच्छी बात है, अप्लाई कर दें। 17,000 रुपये सैलरी मिलेगी। 25 साल उम्र इसमें आप लोगों के लिए रखी यहाँ पे गई है। और भी इसमें पोस्ट है और बाकी के पदों पे हायर क्वालिफिकेशन मांगी जा रही, मास्टर डिग्री, PhD degree, तो वो पोस्ट यहाँ पे अलग से शामिल की गई। लेकिन nursing, lab technician, data entry operator, ये इन्फॉर्मेशन मैंने आपको प्रोवाइड करा दी। बात करते हैं आपको अप्लाई किस तरीके से करना है, लास्ट डेट क्या रहेगी। तो आप लोगों को देखिए एक लिंक है, गूगल फॉर्म है और इसको आप लोगों को फिल करना है। इस पर क्लिक करेंगे और आपको सारी जानकारी इसमें आप ओपन हो जाएंगी। तो कहने वाली बात है, आपको ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म आपको इसके माध्यम से अप्लाई करना है। और देखिए आवेदन जो है स्टार्ट हो चुके हैं 19 दिसंबर 2022 से और 15 जनवरी 2023 तक आप लोग जो है ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म फिल कर सकते हैं। इसके बाद दोस्तों आपका रिटन एग्ज़ाम या फिर जो भी आपका इंटरव्यू है, जो प्रोसेस आप लोगों की रहेगी आपको ईमेल के थ्रू आपको बता दी जाएगी। यदि इंटरव्यू है तो इंटरव्यू की डेट, टाइमिंग और प्लेस क्या है, तो ये जानकारी भी मिल जाएगी। और समय समय पे आप लोग ऑफिशियल वेबसाइट भी चेक कर सकते हैं। दोस्तों ये जो वैकेंसी है ICMR द्वारा फंड यहाँ पे जो प्रोजेक्ट है इनके द्वारा ये वैकेंसी यहाँ पे शामिल कर ली गई है। नेचर ऑफ वर्क भी आपको बता दिया गया है। गोरखपुर उत्तर प्रदेश में आप लोगों को ज्वाइनिंग दे दी जाएगी। तो दोस्तों ज़्यादा बड़ा अपडेट मैंने यहाँ पे नहीं बनाया, जो भी इन्फॉर्मेशन थी, जानकारी थी वो मैंने आपको यहाँ पे दी। सबसे पहले इस वीडियो को लाइक कर दें, चैनल को भी सब्सक्राइब करके रखें। स्वास्थ्य विभाग की All india vacancy की जानकारी आगे आपको मिलती रहे। वीडियो के नीचे जाएं, सब्सक्राइब के रेड बटन को यहाँ पे क्लिक करें। हर अपडेट वैकेंसी का आगे भी पाते रहें। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में। Thank you so much.